माननीय शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। mkeducation channel में आपका स्वागत है। आइए साथियों, राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल के एक महत्वपूर्ण आदेश का अवलोकन करते हैं, जो 11 मई 2022 की स्थिति में यह आदेश जारी हुआ है। यह आदेश प्रति कलेक्टर सह शिक्षा सह जिला मिशन संचालक, सीओ जिला पंचायत सह जिला परियोजना संचालक को लिखा गया है। विषय है एफ एल एन अंतर्गत ब्लॉक स्तरीय शिक्षक प्रशिक्षण के आयोजन विषयक। तो साथियों, जैसा कि विदित है कि इस माह से शिक्षकों के जो प्रशिक्षण है वे चालू होने वाले हैं। तो आइए इस आदेश में हम जानेंगे कि किस दिनांक से शिक्षकों के प्रशिक्षण चालू होंगे। तो दिया है, जैसे कि आप जानते हैं, बुनियादी साक्षरता एवं संख्या ज्ञान स्कूली शिक्षा की नींव है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत एफ एल एन पर विशेष जोर को ध्यान में रखते हुए प्रदेश में मिशन अंकुर कार्यक्रम संचालित किया जाना है। मिशन अंकुर के लिए कक्षा एक तथा कक्षा दो के छात्रों हेतु नवीन अभ्यास पुस्तिकाएँ तथा शिक्षकों के पेडागॉजिकल विकास हेतु शिक्षक संदर्शिका तैयार की गई है। मिशन के सफल क्रियान्वयन हेतु इन कक्षाओं को पढ़ाने वाले समस्त प्राथमिक शिक्षकों को पाँच दिवसीय प्रशिक्षण प्रदान किया जाना है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि कक्षा एक एवं दो के लिए जो पुस्तकें बनी हैं, इसके अंतर्गत यह एफ एल एन प्रशिक्षण तैयार किया गया है और पाँच दिवसीय प्रशिक्षण शिक्षकों का होना है। उपयुक्त प्रशिक्षण के ब्लॉक स्तर पर आयोजन हेतु संदर्भित पत्र द्वारा प्राथमिक दिशा निर्देश जारी किए गए थे। इन्हीं की निरंतरता में प्रशिक्षण के आयोजन हेतु विस्तृत दिशा निर्देश निम्न अनुसार प्रसारित किए जाते हैं। तो हम देखेंगे प्रशिक्षण में प्रतिभागियों की संख्या। तो संदर्भित पत्र द्वारा पूर्व में यह निर्देशित निर्देश दिए गए थे कि प्रत्येक शाला से केवल एक शिक्षकों को प्रशिक्षण हेतु सम्मिलित किया जाए। पूर्व निर्देशों को अधिक्रमित करते हुए अब यह तय किया गया है कि ब्लॉक के ऐसे समस्त शिक्षक जो कक्षा एक दो में अध्यापन कराते हैं, उन सभी शिक्षकों का ब्लॉक स्तर पर प्रशिक्षित किया जाना है या जाए। उपरोक्त बिंदु के पालन अनुसार कई शालाओं से दो या दो से अधिक शिक्षक प्रशिक्षण में सम्मिलित होंगे। ऐसी शालाओं के एक शिक्षक को पहले के चरणों में प्रशिक्षित किया जाए एवं अन्य शिक्षकों को अंतिम चरण हेतु रखा जाए। अगला महत्वपूर्ण बिंदु देखते हैं, कक्षा एक दो में अध्यापन कराने वाले अतिथि शिक्षकों को अंतिम चरण में सम्मिलित किया जाए। समस्त जन शिक्षक भी अपनी सुविधा अनुसार किसी भी एक बैच में अनिवार्यतः पाँच दिवसीय पूर्णकालिक प्रशिक्षण में भाग लेंगे। तो जन शिक्षकों के लिए भी यह प्रशिक्षण बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब हम इसमें देखते हैं कि प्रशिक्षण की कार्य योजना किस प्रकार बनी हुई है। ब्लॉक स्तरीय प्रशिक्षण के लिए विभिन्न चरणों हेतु सुझावात्मक तिथियां निम्न अनुसार हैं। प्रथम चरण का जो आयोजन होगा 18 मई से लेकर 22 मई तक, दूसरा चरण 24 मई से 28 मई, तीसरा चरण 30 मई से तीस तीन जून, चौथा चरण जो होगा 5 जून से 9 जून और पांचवा चरण जो होगा 10 जून से 14 जून तक।
अगला महत्वपूर्ण बिंदु देखते हैं, जिन जिलों के मास्टर ट्रेनर्स हेतु भोपाल में प्रशिक्षित प्रशिक्षण के लिए तिथियाँ सत्रह से बाईस, इक्कीस मई नियत हैं, उनमें ब्लॉक स्तरीय प्रशिक्षण द्वितीय चरण चौबीस मई से लेकर अट्ठाईस मई से प्रारंभ होगा। ब्लॉक द्वारा प्रयास किए जाने के उपरोक्त अनुसार पहले चरण, पहले चार चरणों की तिथियों में ही प्रशिक्षण संपन्न हो जाए, तथापि ब्लॉक में शिक्षकों की संख्या अधिक होने की दशा में 10 से 14 जून में भी प्रशिक्षण आयोजित किया जाना चाहिए। सामान्यतः एक चरण में ब्लॉक में दो दो बैच संचालित किए जाएं, किंतु ऐसे ब्लॉक जहां प्रतिभागियों की संख्या अधिक होने के कारण चरणवार दो दो बैच से 14 जून तक प्रशिक्षण संपन्न कराना संभव न हो, वहां प्रत्येक चरण में तीन तीन बैच संचालित किए जा सकते हैं। इसके हेतु, इस हेतु अतिरिक्त मास्टर ट्रेनर्स की उपलब्धता के लिए केवल ऐसे ब्लॉक दो दो अतिरिक्त मास्टर ट्रेनर्स को 17 से 21 मई के राज्य स्तरीय प्रशिक्षण में भाग लेने हेतु भोपाल भेज सकते हैं। तो साथियों, हमने यहाँ पे देखा कि किस तरह शिक्षकों का प्रशिक्षण होना है। लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए mkeducation चैनल पर बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि आने वाली ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। साथियों, अब देखेंगे हम वित्तीय प्रावधान। पाँच दिवसीय प्रशिक्षण में पूर्व उपस्थिति के साथ भाग लेने वाले प्रत्येक शिक्षक प्रतिभागी को तीन सौ रुपये भोजन हेतु एवं तीन सौ रुपये टीए के रूप में, इस प्रकार कुल छः सौ रुपये सीधे बैंक खाते में हस्तांतरित किए जाएंगे। मास्टर ट्रेनर्स को प्रति प्रशिक्षण दिवस एक हज़ार रुपये मान से देय होगा। प्रशिक्षण के लिए संलग्न सूची अनुसार टीएलएम प्रतिभागियों हेतु पेन, नोटपैड, अन्य स्टेशनरी के लिए भी प्रतिभागी सौ रुपये के मान के बीआरसीसी को प्रदान किया जाएगा। बीआरसीसी प्रशिक्षण के पंजीयन सत्र के समय यह सामग्री मास्टर ट्रेनर्स को सौंपना सुनिश्चित करें। तो साथियों, ये था एक महत्वपूर्ण अपडेट। आशा है आपको जानकारी अवश्य पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। धन्यवाद।